हेलो फ्रेंट्स, स्वदेशी उपचार में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे गर्मियों में तुचा के लिए अम्रित है दही फेस मास्के बारे में। फ्रेंट्स, टिफ जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल स्वदेशी उपचार को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें। ताकि हम आपके स्वाथ संबंदे जानकारी आप तक देती रहें। तो फ्रेंट्स, जानते हैं, गर्मियों में तुचा के लिए अम्रित है दही फेस मास्क। गर्मियों के मौसम में जैसे जैसे गर्मी तेज होती है, हमारी तुचा अपना निखार खोती रहती है। ऐसे में आप कुछ इस तरह के ब्यूटी प्रोडिक्स का इस्तमाल करने लगती हैं, जिससे हमारी तुचा को कई समस्याएं होने लगती हैं। हम आपको बता दें कि आप दही का उप्योग करके भी अपनी तुचा में निखार पा सकती हैं। जी हाँ, दही हमारे चेहरे की ब्लोग को बरकरार रखने में काफी मददकार होती है। पहला उपाय है एंटिक एंजिंग। उम्र बढ़ने पर अक्सर हमारी तुचा में जूरियां और फाइन लाइसेंस होने लग जाती हैं। जिससे हम बुड़ी लगने लगती हैं। अगर आप भी इस तरह की समस्याओं से गरस्थ हैं, तो ऐसे में आप तीन चमस दही के साथ केले को मिला कर इसे अपनी तुचा में लगाएं। इसे कम से कम 20 मिनट तक अपनी तुचा में लगा रहने दे। इसके बाद आप अपने चेहरे को धोले। दूसरा उपाय है स्क्रब। दही का इस्तमाल कर अपने चेहरे को स्क्रब करके आप अपनी तुचा की रंगत को बढ़ा सकती हैं। हैसे में आप दो चमच दही के साथ तीन चमच जो का आटा मिला दे। आप चाहें तो जो के आटे की जगर चावल का आटा भी लगा सकती हैं। इसे कुछ देर तक चेहरे पर लगाए रखें और फिर चेहरे को धोले। इससे आपको अपने चेहरे में चमच दिखाई देगी। तीसरा उपाय है मौश राइजर। दही केवल हमारे चेहरे को ही नहीं बलकि हमारे हाथों, पैर और सरीर के हर हिस्से को नमी प्रदान करती है। इसे कुछ देर तोचा में लगाने के बाद 20 मियर तक छोड़ दे। ऐसा करने से आपकी तोचा में चमच और ग्लो आएगा। धन्यवाद।